अभी कभी इनसान बहुत सी बाते चुपाने लगता है क्योंकि उसे एहसास हो जाता है कि उसके अपने ही उसे नहीं समझेंगे मकान रोड पर हो उसकी कीमत होती है खेत रोड पर हो उसकी भी कीमत होती है लेकिन आदमी जब रोड पर हो तो उसकी कोई कीमत नहीं होती प्रेम का रिष्टा केवल वही कायम रहता है जहां रिष्टा प्रेम की दोर से जुरा हो ना कि जरूरत की दोर से ब्यक्ति अपने पूरे जीवन में खुद को सुन्दर दिखाने के लिए जितना प्रयास करता है यदि उसका आधा प्रयास भी अच्छे कर्म करने में लगा दे तो वह महान बन जाएगा वानी को बीना बनाए बान न बनाए तो जीवन में संगीत होगा बान बनेगी तो जीवन में महा भारत होगा प्रेम दिल में कुछ ऐसा होना चाहिए कि हासिल भले किसी दूसरे को हो पर कमी उसको जिन्दिगी भर हमारी होनी चाहिए कुछ हासिल करने के लिए जरूरी नहीं कि दोड़ा जाए बहुत सारी चीजे ठाहरने से भी प्राप्थ हो जाती है जैसे सुकून, सांती और परमात्मा चल जिन्दिगी एक नई शुरुवात करते हैं जो हमारे बिना खुस है उन्हें आजाद करते हैं जो आपकी सही बातों का भी गलत मतलब निकालते हैं उनको सफाई देने में अपना वक्त बरबाद ना करे सफल और अमीर हुए बिना किसी से इज़्जत पाने की उमीद मत करना ना ही अपनों से और ना ही गैरों से सूड्य और बाप की गर्मी को सहन करना सीख लो क्योंकि ये दोनों जब डूबते हैं तब चारों और अंधेरा चा जाता है उम्र में चाहे कोई बड़ा या छोटा हो लेकिन वास्तव में बड़ा वही होता है जो सब को सम्मान दे और सम्मान प्रवग बात करे हम ऐसे वक्त में जी रहे हैं जहां ड्रामे देखकर लोग रोते हैं और हकीकत देखकर कहते हैं सब ड्रामा है वक्त हमेशा किसी एक का नहीं रहता आज तुम किसी को रुलाओगे यकीनन वक्त एक दिन आपको रुलाएगा डर मरने से नहीं लगता डर तो मरमर के जीने से लगता है पवधा हो या इंसान सिचाई जरूरी है बस फर्क इतना है कि पवधों में पानी की जरूरत होती है और इंसानों में ग्यान की मुहबबत की सही पहचान इज्जत है जो आपकी इज्जत नहीं कर सकता वो कभी आपसे मुहबबत नहीं कर सकता कुछ लोग अपनी अकर की वज़र से कीम्ती रिष्टे खो देते हैं और कुछ लोग रिष्टे बचाते बचाते अपनी कदर खो देते हैं तकलीब उसे कहते हैं जब दिल में कहने को बहुत कुछ हो पर जुबान खामोस हो और समझने वाला कोई ना हो इंसान नहीं बोलता उसके दिन बोलते हैं जब दिन नहीं बोलते इंसान लाक बोले उसकी कोई नहीं सुनता सिक्के हमेशा आवाज करते हैं पर नोट खामोस रहते हैं इसलिए जब आपकी कीमत बढ़े तो सांत रहे क्योंकि हैसियत का सोर मचाने का जिम्मा आपसे कम कीमत वालों का है बेहतर से बेहतर की तलास करो मिल जाए नदी तो समुन्दर की तलास करो तूट जाते हैं सीसे पत्थर की चोट से तोर दे पत्थर ऐसे सीसे की तलास करो जब कल का दिन देखा ही नहीं तो आज का दिन क्यों खोए जिस घरी में हच सकते हैं उस घरी में कल के लिए क्यों रोए प्रार्थना करने के लिए दुख का इंतजार मत करो हमेशा परमेश्वर के आगे घुटने टेको ताकि हर परिस्थिती तुमारे आगे घुटने टेके इस स्वर कहते हैं किसी को तकलीफ दे कर मुझसे अपनी खुशी की दुआ मत करना लेकिन अगर किसी को एक पल की भी खुशी दो तो अपनी तकलीफ की फिक्र मत करना दुनिया का सबसे कीमती तोफ़ा अच्छा हमसफ़र होता है जो कीमत से नहीं किस्मत से मिलता है जिनें पता है कि अकेलापन क्या होता है वो लोग हमेशा दूसरों के लिए हाजिर रहते हैं मुझे रिष्टो की लंबी कतार से कोई मतलब नहीं जो दिल से मेरा हो तो एक सक्स ही काफी है किसी की जिन्दगी में अगर आपको बार बार जलील किया जाता है तो उसकी जिन्दगी से आप ऐसे निकल जाओ जैसे कभी थे ही नहीं किसी सही इंसान के साथ इतना गलत मत करना कि उसके साथ किये गए धोखे का पस्तावा आपको सारी जिन्दगी करना पड़े नसीब नसीब की बात है कोई नफरत देकर भी प्यार पाता है और कोई बेपना मुहबबत करके भी तनहा रह जाता है जिन्दगी ने एक बात सिखाई है जो आपसे बात करना बंद कर देता है फिर वो दूसरों से आपके बाड़े में बात करने लगता है सब कहते हैं कि दुनिया मतलबी है लेकिन ये कोई नहीं कहता कि मैं भी मतलबी हूँ जीवन में कुछ लोग ऐसे भी मिल जाते हैं जो अंजाने होकर भी अपनों से बढ़ कर इसने और सम्मान दे जाते हैं और कुछ अपने होकर भी जिन्दगी में धोखा दे जाते हैं हर वक्त ओनलाइन रहने वाले लोग असल जिन्दगी में बहुत अकेले होते हैं अपमान का बदला लडाई करके नहीं बलकि सामने वाले बैक्ती से ज्यादा सफल होकर लिया जाता है चुप रहना ही बहतर है चमाने के हिसाब से क्योंकि धोका खा जाते हैं अक्सर ज्यादा बोलने वाले लोग सब्र कर बंदे ये मुशीबत के दिन भी बुजर जायेंगे हसी उराने वालों के चेहरे भी उतर जायेंगे इनसान के चेहरे पर कभी मत जाना जनाब चेहरे से बड़ा नकाब और कोई नहीं हो सकता सलाह सब की सुनो पर करो वो जिसके लिए आपका साहस और आपका विवेख समर्थन करे अफवाह की परवाह मत करो क्योंकि अफवाहो के धुएं वहीं से उरते हैं जहां तुमारे नाम की आग लगी हो जिन रिस्तों में जहर घुल चुका है वो रिस्ते अमरित मिला देने से भी मीठे नहीं हो सकते लोग बुड़े नहीं होते बस आपके मतलब के नहीं होते इसलिए बुड़े लगते हैं अपनी नजर हमेशा उस चीज पर रखो जिसे तुम पाना चाहते हो उस पर नहीं जिसे तुम खो चुके हो जीवन तो बासुरी की तरह है इसमें बाधा रूपी कितने ही छिद्र क्यों न हो लेकिन जिसे बजाना आ गया समझो उसे जीना आ गया